30 क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। अगर नहीं मिले यूट्यूब वीडियो पे आना, गाली देना, मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना, इसको रिपोर्ट मार देना कि इनअप्रोप्रिएट इन्फॉर्मेशन देता है। ऐसा नहीं होता। अगर आप जीरो पर हो, एक लंबा वन शॉट देख लोगे तो आप उस पर एक्सपर्ट बन जाओगे। इट इज इम्पॉसिबल कि टीचर्स ये बड़े इंस्टीट्यूट आपको बेवकूफ बनाते हैं। ऐसा नहीं है कि तुम्हें 28 चैप्टर करके ही जाने हैं तभी तुम फिजिक्स में कोई डिसेंट स्कोर कर सकते हो, ऐसा नहीं है। तो जो तुमको बोलते हैं ना पंद्रह घंटे सोलह घंटे, उनके साथ कभी बैठो तो पता चलेगा वो पाँच घंटे काम नहीं कर पाते। Hello, this is Ayush and you are watching Quality Speaks. Physics में 160 plus in NEET 2024, practical way, not a motivational way कि भाई 15 घंटे पढ़ लो, 16 घंटे पढ़ लो, 12 घंटे वन शॉट देख लो और ऐसे करके 160 प्लस आ जाएंगे। नहीं, एक डुएबल वे जिससे आप एक्चुअल में फिजिक्स में 150 प्लस 160 प्लस ला सकते हैं बचे हुए चार से पांच महीने में। लेट्स सी कैसे। सबसे पहले पेपर में लीक कर रहा हूं 2024 का। पेपर लीक कैसे कर रहा हूं, लिख के दे रहा हूं। थर्टी क्वेश्चंस NEET 2024 में इन तीन सोर्सेज से आएंगे, पीवाईक्यू से, फिजिक्स के पीवाईक्यूज, फिजिक्स के एनसीईआरटी एग्जाम्पल से और फिजिक्स के एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं। अगर आपको एग्जाम्पलर बुक नहीं पता, पीडीएफ अवेलेबल है, ठीक है, वेबसाइट पर अवेलेबल है, अमेजॉन पे खरीद भी सकते हो। उसके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको सॉल्व कर लीजिए। हर साल जब तक एनटीए है तब तक इन तीनों रिसोर्सेज से पेपर फंसेगा ही फंसेगा, डायरेक्ट क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। तीस क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। अगर नहीं मिले यूट्यूब वीडियो पे आना, गाली देना, मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना, इसको रिपोर्ट मार देना कि इनअप्रोप्रिएट इन्फॉर्मेशन देता है। मैं इतना कॉन्फिडेंट हूं, जब तक एनटीए पेपर बनाएगा आपको तीस क्वेश्चन यहां पे मिलेंगे। और फिजिक्स में आप जानते हो बहुत नंबर ऑफ क्वेश्चंस है और फिजिक्स आप सिर्फ थ्योरी पढ़ के नहीं सीख सकते हो। तो जब आप फिजिक्स पढ़ो, फिजिक्स सीखो, तो इन क्वेश्चंस को मास्टर करना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहां से डायरेक्ट क्वेश्चंस, पूरी पॉसिबिलिटी है कि वैल्यूज भी चेंज नहीं होंगी, ऐसे क्वेश्चंस उठ के आपके नीट के पेपर में आएंगे। तो ये आपको मैं 50% ज्यादा पेपर लीक करके दे रहा हूं भाई। तो 120 मार्क्स का कंटेंट आप लॉक कर सकते हो अगर आप इन सब चीजों को मास्टर कर लेते हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन रहता है कि सर इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मेरे को बता दो NEET 2024 के लिए। एज अ फिजिक्स टीचर मैं आपको नहीं बताना चाहूंगा क्योंकि इस बार थोड़ा सा वेरिएशन आया है, सिलेबस रिड्यूस हुआ है और मैंने भी पेपर को एनालाइज किया है, तो मैंने चार पांच पेपर्स जब देखे तो कोई ऐसा नहीं है कि सोर्स शॉट इसी चैप्टर से आने वाले हैं दस क्वेश्चन, इसी चैप्टर से दो क्वेश्चन, इस चैप्टर से एक क्वेश्चन नहीं आएगा, ऐसे नहीं है। और इस बार तो थोड़ा सा रिड्यूस सिलेबस हुआ है तो डिफिकल्ट है, रिस्की है ये बताना कि ये चार चैप्टर्स कर लो, इतने क्वेश्चंस आने ही आने हैं। तो NEET 2024 के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मैं नहीं बता सकता, बट ये बता सकता हूं कि कुछ स्मॉल चैप्टर्स हैं जिससे 70 प्लस मार्क्स कंफर्म कर सकते हो। ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका वाले चैप्टर्स हैं। कौन से यूनिट्स एंड डायमेंशन आप ये सब लिस्ट देख सकते हो।
ये वो चैप्टर्स हैं जो टाइम नहीं लगेगा, दो दिन एक दिन में कंप्लीट हो जाएंगे अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ाई करोगे। इन चैप्टर को मास्टर करके एक डिसेंट लेवल आप लॉक कर सकते हो। दूसरा कि जो ट्वेल्थ के क्वेश्चन का वेटेज है वो इलेवेंथ के क्वेश्चन के वेटेज से हमेशा ज़्यादा होता है। मैं तुम्हें थोड़ा सा एनालाइज कर लूँ, लास्ट ईयर का पेपर ही देख लो, ये लास्ट ईयर का पेपर है। टोटल थर्टी वन क्वेश्चंस बने हैं ट्वेल्थ क्लास से और रिमेनिंग जो नाइनटीन क्वेश्चंस हैं वो आए हैं इलेवेंथ क्लास से। इसका मतलब कितनी गजब चीज मिली मेरे को। सोचो अगर आपने लेट से हाइपोथेटिकली क्लास ट्वेल्थ के सारे क्वेश्चंस तुम करके आए, तो मान लो तुम्हें क्लास इलेवन का कुछ नहीं आता, इमेजिन करो क्लास ट्वेल्थ तुम्हें पूरे अच्छे से आती है, तो थर्टी वन क्वेश्चंस मतलब वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर मार्क्स तो क्लास ट्वेल्थ को अच्छे से करने से पक्के हो जाते हैं। और एक और चीज बताता हूँ, सेक्शन बी में, सेक्शन बी में पंद्रह में से दस क्वेश्चन आपकी क्लास ट्वेल्थ के आए हैं और पांच क्वेश्चन क्लास इलेवेंथ में आए हैं। और आप जानते हो सेक्शन बी में पंद्रह में से दस ही क्वेश्चन करने होते हैं, मतलब तुम सेक्शन बी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करके आ सकते हो इवन आप अपने इलेवेंथ नहीं पढ़ी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इलेवेंथ नहीं पढ़नी है, मैं कुछ और समझाना चाहता हूँ, पहले सुनो मैं क्या समझाना चाहता हूँ। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आपके पास टोटल ट्वेंटी एट चैप्टर्स हैं Physics में, फोर्टीन चैप्टर्स हैं आपके ट्वेल्थ में और आपके फोर्टीन चैप्टर्स हैं इलेवेंथ में। मान लो हमने फोर्टीन चैप्टर्स को बहुत अच्छे से पढ़ लिया ट्वेल्थ के, तो थर्टी वन क्वेश्चंस अप्रोक्सीमेटली मान लो थर्टी क्वेश्चंस तो यहां से, और मान लो ये क्लास इलेवन के फोर्टीन चैप्टर्स है, आपने लेट से इसको ज्यादा नहीं पढ़ा, आपने पांच चैप्टर्स उसके अच्छे से कर लिए, फाइव चैप्टर्स में से छह क्वेश्चंस तो आ ही जाएंगे। अगर आप पांच चैप्टर करोगे, छोटे चैप्टर ही कर लो, यूनिट्स एंड डायमेंशन से भी दो क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो पांच चैप्टर से मिनिमम पांच छह क्वेश्चंस तो आएंगे आएंगे। तो थर्टी क्वेश्चंस यहां से, और चौदह में से तुम नौ चैप्टर छोड़ दो, सिर्फ पांच चैप्टर अच्छे से करके चले जाओ और छह क्वेश्चंस यहां से, टोटल थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स क्वेश्चंस तुम करके अगर आ गए, थर्टी सिक्स इंटू फोर कर लो तो कितना हो जाएगा आपका वन फोर्टी फोर मार्क्स। मतलब ऐसा नहीं है कि तुम्हें अट्ठाईस चैप्टर करके ही जाने हैं तभी तुम Physics में कोई डिसेंट स्कोर कर सकते हो, ऐसा नहीं है। अट्ठाईस में से लेट से आपने नौ चैप्टर्स को छोड़ दिया, आपकी नाइन चैप्टर्स वीक रह गए, नाइन चैप्टर्स मतलब थर्टी टू परसेंट सिलेबस आपका वीक रह, रह गया, फिर भी आप वन थर्टी, वन फोर्टी तो आप यहां से भी ला सकते हो। मैं वर्स्ट केस बता रहा हूं, नौ चैप्टर्स छोड़ दिया आपने, फिर भी वो बच्चा का रिमेनिंग चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ ले जिनका लेवल बहुत हाई भी नहीं होता, तो भी आप वन ट्वेंटी, वन थर्टी लेके आ सकते हो। बट स्टिल स्टूडेंट्स के तो भाई फिफ्टी मार्क्स नहीं बनते। दिमाग लगा के थोड़ा सा पढ़ाई करनी जरूरी है हमारे लिए। और मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ, आप इसको ऐसे देख सकते हो कि भाई लेट से मेरे को ट्वेंटी चैप्टर्स करने हैं, ट्वेंटी एट में से आपने अपने लिए ट्वेंटी चैप्टर्स सेलेक्ट कर लिए। आप लेट से ट्वेंटी चैप्टर्स को आप तीन दिन ले लो, हर एक चैप्टर में तीन दिन, लेट से मैंने ज्यादा ले लिया फॉर एग्जाम्पल, आप पांच दिन ले लो। आपने कहा भाई मैं हर चैप्टर को मैं अट्ठाईस में से बीस ही चैप्टर करूंगा, पर अच्छे मतलब जो मुझे बीस चैप्टर आए तो अच्छे से हैं। आप लेट से पांच दिन में लेते हो हर एक चैप्टर में, तो लिटरली मार्च एंड तक मार्च एंड तक आपके ये ट्वेंटी चैप्टर्स कंफर्म हो चुके होंगे। ट्वेंटी चैप्टर स्लो स्लो चलोगे आप, पाँच दिन ले रहे हो एक चैप्टर में, आप स्लोली स्लोली करो, एक ही चीज डेप्थ में पढ़ के कर लो। तो मार्च एंड में ये ट्वेंटी चैप्टर्स कंफर्म हो चुके होंगे। और ट्वेंटी चैप्टर्स मैंने बताया कि भाई चौदह चैप्टर यहाँ के कर लो, लेट से तुमने छह चैप्टर यहाँ पे कर लिए, तो बीस चैप्टर में इजीली तुम वन फिफ्टी मार्क्स तो यहाँ से ला सकते हो, तुम्हें हर चीज करने की जरूरत नहीं है, बट कर सकते हो तो कर लेना भैया। वन सिक्सटी आ जाएंगे, वन सेवेंटी आ जाएंगे, वन एट्टी आ जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं कुछ प्रॉब्लम्स की कि भैया क्वेश्चंस देखते ही ना एक ब्लैकआउट हो जाता है, मतलब अभी तो क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, घर पे तो क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, अचानक से वो क्वेश्चन टेस्ट में देखोगे, टाइमर लगा हुआ है, टेस्ट में क्वेश्चन आया, इजी क्वेश्चन हो चाहे ना हो, पहला थॉट आता है कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा, कुछ याद ही नहीं आता, कुछ पहले पांच दस बीस सेकंड तक समझ ही नहीं आता, मतलब क्या करूं कैसे करूं, बिल्कुल ब्लैंक। इवन उस चैप्टर के तुमने सौ क्वेश्चन करे हुए हैं, ऐसा फील होता है। मेरे साथ तो बहुत होता है भाई। इसका तो देखो क्या है, इसकी कोई कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई बीमारी नहीं है आपको। इसका एक ही तरीका है, आपको और नंबर ऑफ टेस्ट देने हैं। घर पे एक कंफर्टेबल सराउंडिंग में दिमाग ज़्यादा अच्छे से चलता है। जब टेस्ट होता है, आपको पता है टाइमर चल रहा है, आपको आपको एनालाइज किया जा रहा है, तो इंसान ऑटोमेटिकली थोड़ा सा डम्ब हो जाता है, तो बेवकूफ़ हो जाता है। मेरा, मेरे हज़ार लोगों के सामने खड़े होकर मेरे सवाल पूछोगे तो मैं शायद ईजी क्वेश्चंस का आंसर ना कर पाऊँ। इसका सोल्यूशन है, आप हमारे चैप्टर टेस्ट दे सकते हैं, NCERT based chapter test of physics, chemistry and bio. हमने पर चैप्टर हैंड पिक्ड, पर चैप्टर हैंड पिक्ड 50 क्वेश्चन सेलेक्ट करें हर एक चैप्टर के, चाहे physics चाहे केमिस्ट्री चाहे बायो। टोटल अराउंड 90 चैप्टर्स है, मुझे एग्जैक्ट याद, याद नहीं, अराउंड 90 चैप्टर्स हैं। तो 90 चैप्टर्स के सारे चैप्टर टेस्ट आपको इस बैच में मिल जाएंगे। इस बैच का प्राइस फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ था, इसको हम सिर्फ दो रुपये में, एक रुपये में पहले सेल कर रहे थे, उसके बाद कुछ टैक्सेशन की वजह से उसको दो रुपये करना पड़ा। काफ़ी ज़्यादा लोगों ने खरीदा है, इसको दिए हुए हमें तीन महीने हो चुके हैं, तो हमने इस चैप्टर टेस्ट को दो रुपये में दिया था और इसके एनरोलमेंट्स हम सत्रह दिसंबर को बंद कर देंगे। मतलब सत्रह दिसंबर के बाद कोई भी स्टूडेंट इस बैच को एनरोल नहीं कर पाएगा। इसका रीज़न आपके सामने मैं लिख के दे रहा हूँ। इतने स्टूडेंट्स एनरोल कर चुके हैं पिछले तीन महीने में। इस बैच की जो कॉस्ट थी वो थी चार सौ निन्यानवे रुपये। आप देख सकते हो, हिसाब लगा लो, इतना बनता है, सेवेंटी फाइव लाख रुपीस बनता है इन स्टूडेंट्स का, अगर इंटू ये कर दो तो seventy five point three three lakhs का जो कंटेंट है वो हमने ऑलमोस्ट फ्री रुपए फ्री में दिया, एक रुपए या दो रुपए। इतना ज़्यादा महंगा कंटेंट अगर हम फ्री में दे रहे हैं तो हम बहुत ज़्यादा देर तक नहीं दे सकते, बट स्टिल तीन महीने तक हमने दिया, वी आर वेरी प्राउड, और हम ऐसे और कंटेंट लेके आएंगे। नेक्स्ट है कि एक और मैं आपको गिफ्ट मैंने आपको बताया, जैसे यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट मैंने डाला कि एक मिनी सीरीज मैं लॉन्च कर रहा हूँ physics की, अभी विद इन वन वीक में लॉन्च करूंगा। तो हमसे सजेशन मांगने चाह रहा था कि आप क्या चाहते हो। मेजॉरिटी लोग कह रहे हैं कि NCERT line by line mock test ले लो, छह NCERT line by line mock test ले लो फुल लेंथ के, मेजॉरिटी लोग ये चाहते हैं। उसके बाद फिर लोग एनसीईआरटी एग्जाम्पल्स चाहते हैं और कुछ लोग मॉडर्न physics चाहते हैं। तो आप जाके यहाँ पे वोट कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। अभी तो ये चीज़ ज़्यादा जीत रही है तो मैं मेजॉरिटी के साथ ही जाऊंगा। टेलीग्राम पे भी सेम पोल डाला हुआ, टेलीग्राम पे भी कर सकते हो, यहाँ भी कर सकते हो। जितने लोग पार्टिसिपेट करेंगे उतना अच्छे साइड मेरे को मिल पाएगा, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि <coughs> जैसे मिक्स क्वेश्चंस आते हैं कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। होता है कि नहीं होता है कि जब अभी एक चैप्टर अभी जस्ट पढ़ा, उस चैप्टर के क्वेश्चंस बढ़िया तरीके से निकल लगते हैं, मक्खन तरीके से लगते हैं, तुमने अभी लेट से थर्टी पीवाईक्यूज कर लिए, फिर मैं कोई रैंडम क्वेश्चन दे दूंगा, आप तुरंत कर लोगे। पांच दिन बाद आओ, पांच दिन बाद आओ, चार पांच चैप्टर्स के क्वेश्चन एक साथ दे दो, सब गायब, सब ब्लैंक, सब कंफ्यूज, फॉर्मूला गलत लगा दोगे, कुछ और ही कॉन्सेप्ट सोच लोगे, उस क्वेश्चन में क्या करना समझ ही नहीं आएगा, बिल्कुल दिमाग ब्लैंक हो जाता है। अगेन बीमारी नहीं है, डरा मत करो, ओवर थिंक मत क्या करो, मेरे साथ भी होता है, इस दुनिया में सभी स्टूडेंट के साथ होता है। इसका भी एक ही सोल्यूशन है, आपको प्रैक्टिस करनी है। क्या प्रैक्टिस करनी है? टेस्ट की प्रैक्टिस करनी है। चैप्टर टेस्ट नहीं, मॉक टेस्ट दो, जहां पे मॉक टेस्ट में तो मॉक टेस्ट, चैप्टर टेस्ट में तो एक ही चैप्टर के क्वेश्चंस रहेंगे, मॉक टेस्ट में क्या होगा, मैं बहुत सारे चैप्टर्स के मिक्स क्वेश्चन रहेंगे, तो मॉक टेस्ट वैसे प्रैक्टिस करने की कोशिश करो। प्रैक्टिस से ही किल होगा, बस पेशेंस और प्रैक्टिस ये दो रखना, ये दो प्रॉब्लम्स हट जाएंगी। बट स्टिल तुम लोग के साथ ऐसा है सर क्वेश्चंस ही नहीं सॉल्व होते, बहुत बड़ा डिमोटिवेशन है Physics. मुझे लगता है Physics की वजह से मैं शायद डॉक्टर नहीं बन पा रहा हूं, ये एक बड़ी प्रॉब्लम आपको फील हो रही है। बहुत बैकलॉग, बहुत पीछे रह चुके हो Physics में, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, ये सब दिमाग खराब हो चुका है Physics में। मतलब समझ ही नहीं आता स्टार्ट करूं तो कैसे करूं, स्टार्ट कर भी दूंगा तो कहां तक पहुंच पाऊंगा। अगर आप कोई भी ऐसी क्वेरी है दोस्त, मैं तो कहूंगा हमारा आप YODDHA BATCH ज्वाइन कर लो। हमारा YODDHA BATCH थर्टी फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है। इसकी कॉस्ट है वन ट्रिपल नाइन। अभी फाइव हंड्रेड रुपीज़ ऑफ चल रहा है, जैसे हमने एनरोलमेंट ऑफ कर दिए थे उसके चैप्टर टेस्ट के कर रहे हैं, अब योद्धा के भी एनरोलमेंट ऑफ कर देंगे थोड़े दिनों बाद। अभी पाँच सौ रुपये और ऑफ मिल रहा है, मतलब वन फोर नाइन नाइन का मिलेगा। ट्वेंटियथ दिसंबर तक की ये ऑफर वैलिड है। तो ये प्राइस आपको वन फोर नाइन नाइन का होगा। ये सारे बैच के फीचर्स हैं। पहले मैं बता देता हूँ ये बैच आपको क्यों लेना चाहिए, ये बैच आपके लिए बेस्ट क्यों है। पहला, इसमें कोई भी दस दस घंटे के lectures नहीं मिलेंगे। जो स्टूडेंट का मेरा, जो स्टूडेंट का सिलेक्शन मैंने करवाए हैं, लेट्स से एक स्टूडेंट का नाम लेता हूँ, खुशी पांडे मेरी स्टूडेंट है, वो कहती थी सर मैं जैसे आठ घंटे के लेक्चर देखती हूँ यूट्यूब पे, मैं उस पर क्लिक ही नहीं कर सकती, इतना ज़्यादा अजीब लगता है। और बात सच है, जितने बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं तुमको बेवकूफ़ बना रहे हैं ये कह के कि एक बड़ा वन शॉट हम तुमको देंगे और तुम अभी जीरो पे हो, एक वन शॉट दस घंटे का लो, उसके बाद तुम एडवांस लेवल बन जाओगे, तुम एक्सपर्ट बन जाओगे। अरे सबसे बड़ा झूठ है, तुम खुद से पूछ के देखो, आज तक जिंदगी में कोई ऐसी चीज हुई है तुम्हारे साथ कि आज तुम जीरो में थे और आज तुम उसमें एक्सपर्ट बन गए? ऐसा नहीं होता। अगर आप जीरो पर हो, एक लंबा वन शॉट देख लोगे तो आप उस पर एक्सपर्ट बन जाओगे। इट इज इम्पॉसिबल। ये टीचर्स, ये बड़े इंस्टीट्यूट्स आपको बेवकूफ बनाते हैं। अगर आपको जीरो से एक्सपर्ट जाना है, आपको टाइम देना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा। पौधे को दस लीटर पानी डालने से वो पेड़ नहीं बन जाएगा। हम दो घंटे के lectures लेंगे जो आप एडजस्ट कर सको, जिसको आप डाइजेस्ट कर सको।
500 क्वेश्चन की डीपीपी नहीं दी जाएगी आपको, पूरी 500 क्वेश्चन डीपीपी दे दूं और कहूं करते रहो करते रहो करते रहो और फिर मोटिवेट करूं तुमको कि 15 घंटे पढ़ो यार, 16 घंटे पढ़ो यार। तो जो तुमको बोलते हैं ना 15 घंटे 16 घंटे, उनके साथ कभी बैठो तो पता चलेगा वो 5 घंटे काम नहीं कर पाते, बट यूट्यूब पे बोलना बहुत आसान होता है। तो कोई 500 क्वेश्चन डीपीपी नहीं दी जाएगी, लिमिटेड मटेरियल दिया जाएगा जो आपसे डेली हो सकता है और लिमिटेड मटेरियल से तुम्हारा सिलेक्शन होगा। मैं 500 क्वेश्चन की डीपीपी देके तुमसे कह दूं कि जो क्वेश्चंस दिए उसी से पेपर आया है, कोई फायदा नहीं, हीरो बनने का कोई फायदा नहीं। बैच कंप्लीट ना हो पाना सबसे बड़ा रीजन होता है, आपका बैकलॉग लग जाता है, आपको प्रेशर बहुत फील होता है बैच में, ये होता है आज के डेट में बहुत ऑनलाइन बैचेस में इतना प्रेशर हो गया है, हद होगी। इसलिए हम हर 4 दिन के बाद एक दिन की लीव देंगे आपको, ताकि 4 दिन में कुछ भी आपको ऊपर नीचे हो गया, आप डीपीपी सॉल्व नहीं कर पाए, आप बैकलॉग गया, उस एक दिन में आप तुरंत कवर कर लो, तो पूरा स्मूथली आपका बैच कवर हो जाएगा। आपका डाउट और टाइम वेस्ट इस चीज से हमें बचना है आखिरी के 4 महीने में, इसलिए हर डीपीपी का क्वेश्चन, हर टेस्ट का क्वेश्चन के साथ वीडियो सोल्यूशन अटैच्ड होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि तुम इधर उधर भटकते ना फिरो, इसका, इसका, इसका आंसर क्या है, इसका आंसर क्या है, इसका सोल्यूशन क्या है। फिर कुछ एक्स्ट्रा सॉल्विंग रिक्वायर्ड नहीं है। जो स्टूडेंट योद्धा, YODDHA BATCH को फॉलो करेंगे वो इनफ कंटेंट है उसमें, 160 plus in physics and chemistry. Even आप, आप बेसिक, आप जीरो लेवल पे भी हो तो कोई डीपीपी किसी और इंस्टीट्यूट की, कोई मटेरियल किसी और इंस्टीट्यूट का, कोई और टीचर का लेक्चर रिक्वायर्ड नहीं है। सिर्फ YODDHA BATCH को 100% फॉलो करना और यहाँ पे रिजल्ट 100% मिलेगा। लास्ट मंथ में आपको एंग्जाइटी होती है, मैं जानता हूँ, क्योंकि बैच तो 75 डेज का है, आपको लगता है आप 75 डेज के लिए आप पैसा खर्च करो, नहीं दोस्त, हम 75 डेज का तो बैच है, बट ये बैच और एक्सटेंड भी होगा। जैसे YODDHA BATCH कंप्लीट हो जाएगा, जितने भी हमारे योद्धा हैं उनको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की एक पीडीएफ दी जाएगी विद वीडियो सोल्यूशन दी जाएगी, ताकि आप प्रैक्टिस कर सको। तो YODDHA BATCH के बाद जो मार्च और अप्रैल का महीना रहेगा उसमें आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते चले जाओगे, अच्छे लेवल के question practice with video solutions हमारे खुद के, with explanation, proper detail explanation. Mock test की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो योद्धा के प्लस स्टूडेंट है, योद्धा प्लस और योद्धा में क्या अंतर है, योद्धा प्लस में एक्स्ट्रा पास्ट टेस्ट सीरीज मिलेगी कम डिस्काउंट में, कम प्राइस में बेसिकली। तो योद्धा प्लस स्टूडेंट को पार्ट टेस्ट और full length NCERT based mock test with video solution मिलेगा और योद्धा के शेड्यूल के साथ ही उसको इंटीग्रेट कर देंगे हम, ठीक है। और जो लोनलीनेस वाली फीलिंग होती है, जो अकेलापन लगता है कि कोई मेरी बात सुन नहीं रहे, हम सबको एक एकेडमिक काउंसलर अलॉट करेंगे। हर 7 दिन बाद आप उसको अपनी फीडबैक, आपको बैच में क्या प्रॉब्लम लग रही है, ये टाइम से नहीं हो रहा, वो टाइम से नहीं, आपकी जो कंप्लेंट्स हैं, सब कुछ हम कवर करेंगे। साथ ही साथ हम लाइव आपके पास आ जाया करेंगे, हर हफ्ते आपके पास एक बार लाइव सेशन रखा, रखा करेंगे, ताकि आपको मैं मोटिवेट करता रहूँ। और स्टूडेंट जब आते हैं लाइव बातें करते हैं तो अच्छा लगता है। एक होता है भाई नॉर्मल मूवी देखने से अच्छा है लाइव आ जाओ, थोड़ी सी बातें कर लो, देखो बाकी स्टूडेंट्स तुम्हारे बाकी दोस्त किस प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, क्या सोल्यूशन मिल रहा है, अच्छा रहता है। और डेफिनेटली हैप्पी एंडिंग हमारे साथ आप सेलिब्रेट करोगे। जितने भी स्टूडेंट्स हमसे सेलेक्ट होंगे सबको KOTA बुलाया जाएगा, एक बहुत अच्छा ग्रैंड सेलिब्रेशन हम सब लोग करेंगे, ठीक है।
जल्दी से बात कर लेते हैं हमारे एकलव्यंस की, जो ऑलरेडी हमारे एकलव्य बैच खरीद चुके हैं। एकलव्य का कोर्स अब कंप्लीट होने वाला है। सोचो, जो एकलव्य, जिसने एकलव्य 1.0 लिया होगा, लिटरली उनका पूरा Physics और पूरा केमिस्ट्री इन डिटेल्ड वे 31 दिसंबर को कंप्लीट होने वाला है। सोचो, अभी उनके पास, अभी ये साल के अंत होते होते पूरा Physics पूरा केमिस्ट्री डिटेल में खत्म होने वाला है, 4 महीने पहले। तो अगर आप एकलव्य 1.0 ले लिए होते तो आपको कितना फायदा होता। तो अभी जो एकलव्य वाले स्टूडेंट्स हैं उनको डाउट है कि वो योद्धा खरीदे कि ना खरीदे। मैं कहता हूँ खरीद लो। मेन है कि आपका 75 डेज में रिवीजन हो जाएगा। सिलेक्टेड पीवाईक्यूज, एनसीईआरटी और रिवीजन क्वेश्चंस मैं खुद करवा दूंगा, आप खुद से ढूंढोगे टेंशन होगा। 4 महीने अच्छे से टाइम को यूटिलाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी एकलव्य स्टूडेंट्स का लेवल बढ़ चुका है, तो आप योद्धा में आने से क्या होगा, आप टेंशन फ्री रहोगे। क्या कैसे पढ़ना है वो टेंशन मेरी है, वो मैं बताऊंगा क्या पढ़ना है, आपको बस सिंपल वो फॉलो करना है। और एकलव्य और योद्धा अगर हमने दोनों अच्छे से कर लिए ना, तो मेडिकल कॉलेज कंफर्म है, 180 मार्क्स का कंटेंट आना ही आना है, वहां से लेफ्ट राइट नहीं जाएगा। प्लस बैकलॉग बेनिफिट भी है, जो लोग एकलव्य स्टूडेंट हैं उनका बैकलॉग लग गया, लेट से उनको प्रॉब्लम हो गई, हेल्थ इश्यूज हो गए, तो आप बैकलॉग क्लियर कर सकते हो योद्धा बैच के थ्रू। प्लस एकलव्य बैच का सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है, if you want to revise a chapter in more detail you can refer Eklavya lectures. तो जितने भी एकलव्य स्टूडेंट्स हैं, आपके पास एकलव्य बैच तो है, एकलव्य बैच के lectures तो आपके पास पड़े ही हैं, तो योद्धा बैच में लेट से कोई लेक्चर आपको लगा कि यार इसको और पढ़ने का मन है, इसे थोड़ा सा और डेप्थ में जाने का मन है, तो आपके पास ऑलरेडी एकलव्य के lectures पड़े हैं, उनको आप यूज कर सकते हो। और कुछ एक दो चैप्टर्स, लेट से कोई चैप्टर थर्मोडायनेमिक्स मन में आ रहा है, आपको लगा थर्मोडायनेमिक्स में मुझे और थोड़ा समझना है, आप एकलव्य बैच, आपके पास एकलव्य बैच है, उसके लेक्चर देख लो अच्छे से। प्लस आपकी जो स्पीड होगी नॉर्मल स्टूडेंट से ज़्यादा फास्ट होगी, क्योंकि आप ऑलरेडी हमसे पढ़ चुके हो, तो आपकी फ्रीक्वेंसी और मेरी फ्रीक्वेंसी मैच करती है। आपने ऑलरेडी एमईक्यू सॉल्व कर रखे हैं पहले से ही, तो हर एक कॉन्सेप्ट को आप बहुत फास्ट तरीके से सीखोगे, तो बहुत अच्छा रहेगा। आप नॉर्मल स्टूडेंट कंपेरेटिवली ज़्यादा फास्ट फास्ट चीज़ें समझ पाओगे। प्लस योद्धा आपके लिए एक, एक कंपेनियन की तरह काम करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल अभी आपका एकलव्य बैच लेट से कंप्लीट नहीं हुआ है, खासकर एकलव्य 2.0 वाले और एकलव्य 3.0 वाले स्टूडेंट जो है वो अभी एकलव्य lectures अभी देख रहे हैं। आप योद्धा बैच खरीद लो, साथ में पैरेलल रिवीजन आप स्टार्ट कर लो। रिवीजन तो करना ही है वैसे भी आपको, है ना, तो रिवीजन आप योद्धा बैच के थ्रू कर लो। आप टू लेट से कोई स्टूडेंट एकलव्य 2 पॉइंट का है या 3.0 का है या फिर एकलव्य 1.0 का ही है, बट अभी एकलव्य कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी धीरे धीरे स्लो स्लो चल रहा है, वो योद्धा बैच खरीद सकता है, उसका यूज करेगा एज अ रिवीजन, पैरेलली उसके साथ रिवीजन करे। लिखा भी हुआ है watch recorded lectures of Yoddha during your revision hours. मतलब लेट्स से अगर आप दिन भर में 8 घंटा पढ़ाई करते हो, आप 1 घंटा देते हो रिवीजन को या 2 घंटा देते हो रिवीजन को, तो आप योद्धा बैच खरीद के रख लो और उसके रिकॉर्ड lectures आप एज अ रिवीजन देखते रहो कि भैया आप लेट्स से क्लास ट्वेल्थ पढ़ रहे हो तो क्लास इलेवेंथ का एक घंटा निकाल के क्लास इलेवन का योद्धा का रिकॉर्ड लेक्चर देख लिया ताकि वो रिवाइज हो गया भाई, यूनिट्स एंड डायमेंशन एक बार रिवाइज हो गया। मेन चीज क्या है, ओवर थिंकिंग और रॉन्ग डिसीजन से आप बचोगे आखिरी के चार महीने में। सेट टारगेट्स दिया जाएगा, डुएबल टारगेट्स दिया जाएगा, आपका माइंडसेट क्लियर रहेगा कि इन चार महीने में ये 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 करना है और कुछ जाना ही नहीं है, बस ये करना है, उसका आगे कहीं कुछ सोचना ही नहीं है। तो एक ओवर थिंकिंग से दूर रहोगे। बाकी भाई एंग्जाइटी और लोनलीनेस के लिए हमने बताया है, एकेडमिक काउंसलर रहेगा, सात दिन बाद उसको फीडबैक देते रहना, हमारे साथ लाइव आते रहना। डाउट्स और टाइम वेस्ट आपका भी नहीं होगा, हर डीपीपी में आपको वीडियो सोल्यूशन मिलेगा, हर एक क्वेश्चन के साथ वीडियो सोल्यूशन मिलेगा आपको, ठीक है। बाकी बैच थर्टी फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। इंपॉर्टेंट चीज ये है, पंद्रह दिसंबर को ही मैं बेसिक मैथ्स और वेक्टर्स के डिटेल lectures डाल दूंगा, ठीक है। मैं योद्धा में भी पढ़ाऊंगा, बट मैं ज्यादा डिटेल बेसिक मैथ्स वेक्टर्स पंद्रह दिसंबर से डाल दूंगा, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स की एक्चुअल में बहुत वीक होती है वेक्टर्स और बेसिक मैथ्स। क्या है कि physics में तो मैं इंपॉर्टेंट बता सकता हूँ कि physics में ये चीज छोड़ दो बट ये इंपॉर्टेंट है। बेसिक मैथ्स वेक्टर्स में इंपॉर्टेंट करके कुछ होता नहीं है, सब कुछ ही पढ़ना पड़ेगा। तो अगर आप एक थोड़े से आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है मैथ्स वाले खासकर, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि पंद्रह दिसंबर से पहले कोर्स खरीद लो या पंद्रह दिसंबर कोर्स खरीद लो, ताकि बेसिक मैथ्स और वेक्टर्स के ये डिटेल lectures देख सको। फिर योद्धा में फिर से मैं बताऊंगा, थोड़ा सा फास्ट वे में बताऊंगा, तब आप इजीली ग्रेस्प कर पाओगे, ठीक है। और योद्धा प्लस आप जानते हो, योद्धा वाले जितने फीचर्स सब हैं, प्लस एक्स्ट्रा आपको क्या मिलेगा, एक प्रयास टेस्ट सीरीज मिलेगी। YODDHA BATCH के साथ आपको प्रयास टेस्ट सीरीज मिलेगी, इसमें भी फाइव हंड्रेड ऑफ है, वन ट्रिपल नाइन का आपको मिल जाएगा। फिफ्टी सिक्सटी रुपीज एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे इंटरनेट हैंडलिंग फीस जो रेजर पे लेता है वो हमारा नहीं है, वो तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन जो होता है वो लेता है। ट्वेंटी दिसंबर तक ये वैलिड है। Alright guys, that's it for the video. Thank you for watching this video. I hope study समझ में आई होगी। फॉलो करते रहना। All the very best.